JAI SHRI KRISHNA. कैसे हैं आप लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, बहुत मस्त रहें। आप सभी लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपने करियर में सक्सेस हासिल करें। आप जो पाना चाहते हैं ना, जो भी पाना चाहते हैं, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। डियर, आज का टॉपिक है कि वो कौन है जो आपसे सीक्रेटली लव करता है। हुँ? वो नहीं चाहता कि आपको पता चले कौन है जो आपको छुप छुप कर प्यार करता है, कौन है जो आप पर फिदा है, कौन है जो आपके साथ जीना चाहता है, आपको अपना बनाना चाहता है। हुँ? तो देखिए, हमने दो ऑप्शन दे दिए हैं, आप एक ऑप्शन चूज करिए और फिर आप देखिए कि वो कौन है जो आपको चाहता तो बहुत ज़्यादा है, हम्म, जो चाहता तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन कोशिश करता है कि उसका प्यार आपको पता ना चले। अब देखते हैं कि कितने लोगों को पता है कि ये कौन है और कितने लोगों को नहीं पता कि ये कौन है। हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए अननोन पर्सन हो। ऐसा होता है ना कभी-कभी कुछ लोग बहुत ज़्यादा चाहते हैं लेकिन अपनी चाहत को छुपाते हैं। हम्म, तो इधर भी रीडिंग कुछ ऐसी ही है कि वो कौन है जो आपसे छुप छुप कर प्यार करता है, वो कौन है जो आपसे सीक्रेटली लव करता है। ठीक है, चलिए, अगर आप सही जानकारी चाहते हैं तो लंबी सी गहरी सांस लीजिए और एक ऑप्शन चूज करिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। ठीक है, JAI SHRI KRISHNA। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, बहुत मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। तो वो कौन है जो आपसे सीक्रेटली लव करता है? वो कौन है जो आपसे प्यार तो बहुत करता है लेकिन वो ये नहीं चाहता कि आपको पता चले। हम्म, क्यों नहीं चाहता, किस लिए नहीं चाहता, ये हम आगे बताने वाले हैं। चलिए सबसे पहले हम इनके साइन की बात कर लेते हैं। हम्म, देखिए, इधर फायर साइन बहुत स्ट्रांग है, इधर फायर साइन बहुत स्ट्रांग है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस। उसके बाद इधर वाटर साइन बहुत स्ट्रांग है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, ये उनका साइन हो सकता है या फिर आपका साइन हो सकता है। ठीक है, इधर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी है, लेकिन जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस थोड़ा सा कम है। ठीक है, अब देखिए हम इनके नेचर की बात करेंगे, आप अपने आप अंदाजा लगाना कि ये कौन है, और अगर आपको समझ में आ जाए ये कौन है तो हमें भी कमेंट करके बता देना। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मस्ती मजाक करने वाले इंसान हैं, खुश दिल इंसान हैं, समझ रहे हैं, और स्पिरिचुअल इंसान हैं। सबके साथ प्यार से पेश आना, सबसे प्यार से बात करना, सबका ख्याल रखना, बहुत मदरली टाइप नेचर है इनका, बहुत ज़्यादा। इनके अंदर स्पिरिचुअलिटी बहुत ज़्यादा है, इन्हें अध्यात्म की नॉलेज बहुत ज़्यादा है। ये पता है, ईश्वर से बहुत ज़्यादा लगाव रखते हैं, ईश्वर के प्रति बहुत ज़्यादा आस्था है इनके अंदर। परिवार के साथ रहना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बूढ़े बुजुर्गों का बहुत सम्मान करते हैं, बूढ़े बुजुर्गों के साथ बहुत रेस्पेक्ट से पेश आते हैं। हो सकता है कि इनके घर में इनके जो दादाजी हों, जो इनकी दादी हों, उनके साथ इनकी बहुत अच्छी बॉन्डिंग हो। हाँ, कोई है इनके घर में ऐसा बुजुर्ग सा इंसान जिससे ये बहुत ज़्यादा अटैच्ड है। अब ये आपसे प्यार तो करते हैं, लेकिन बताना क्यों नहीं चाहते? हो सकता है कि आपको एहसास हो गया हो, हो सकता है, लेकिन फिर भी ये चाहते नहीं है कि आपको पता चले। हम बताते हैं, देखिए थोड़ा सा फिनेंशियल इशू है आपके और इनके दरमियान, समझ रहे हैं, और थोड़ा सा एज डिफरेंस इशू है। ये हमेशा ना कंपेयर करते हैं खुद से आपको कि कहाँ वो कहाँ मैं। ये पता है अगर आप मेल है ना तो ये आपको लाइक प्रिंस की तरह देखते हैं कि कहाँ वो कहाँ मैं, कोई मेल ही नहीं है, और जहाँ पर कोई मैच नहीं होता, कोई लेवल नहीं होता, वहाँ पर फैमिली एक्सेप्ट ही नहीं करती है, है ना। और अगर आप कोई फीमेल हैं जो रीडिंग देख रहे हैं और जो आपको प्यार करते हैं, वो आपको एक प्रिंसेस की तरह देखते हैं। उन्हें लगता है कि आप कितने प्यारे हो, आप अपनी लाइफ में स्टेबल हो। हो सकता है कि आप इंडिपेंडेंट हो, हाँ आप जॉब करते हो, आपकी बहुत अच्छी सैलरी हो, या फिर आपका कोई अच्छा सा बिजनेस हो, लेकिन वो अपनी लाइफ में स्टेबल नहीं है। जी हाँ, वो अपनी लाइफ में स्टेबल नहीं है और इसी वजह से वो अपने प्यार को छुपाते हैं। उन्हें लगता है कि आपको चाहने वाले हज़ारों लोग हैं, उन हज़ारों में से वो भी एक हैं, वो भी एक हैं, लेकिन उन्हें ये लगता है कि ज़रूरी थोड़ी ना है कि प्यार में बाहों के सहारे मिले, ज़रूरी थोड़ी है कि प्यार में बाहों के सहारे मिले। जी भर के महसूस करना, जी भर के देखना भी तो मोहब्बत होती है। ये ऐसा सोचते हैं आपको लेकर। इन्हें ऐसा लगता है कि जब ये आपके आसपास होते हैं तो इन्हें कितना सुकून मिलता है, कितनी पॉजिटिविटी है इनके अंदर, कितनी पॉजिटिविटी है आपके अंदर, आप इन्हें कितना पॉजिटिव करते हैं। हाँ हाँ, ये आपको बहुत अच्छे से जानते हैं, आप इन्हें बहुत अच्छे से जानते हैं। चलिए हम बता देते हैं, बहुत सारे लोगों के लिए हमें लगता है कि ये आपके कोई बचपन के दोस्त हैं, आ, हो सकता है कि आपके रिलेटिव हो, लेकिन आपकी इनकी जो दोस्ती है ना वो बचपन से ही है। मतलब कि इधर कनेक्शन बचपन से है, कनेक्शन बचपन से है। हो सकता है कि आपके कोई स्कूल फ्रेंड हो, आपके कॉलेज फ्रेंड हो, या फिर आपके कोई रिलेटिव हो। पहले कभी आप इनसे एक दो बार मिल चुके हैं, समझ रहे हैं, लेकिन बीच में आप दोनों के दरमियान थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन हो गया। दोस्ती बहुत अच्छी थी लेकिन डिस्टेंस मेंटेन हो गया और इस वजह से शायद ये अपने दिल की बात नहीं कह पाए और दूरियां थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई। फिर इन्हें ये लगा कि आपको चाहने वाले बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं और कहाँ ये कहाँ आप, कोई लेवल ही नहीं है। लेकिन हाँ, फिर भी ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा। पता है, जब भी आप इनसे बात करते हो, किसी और की बात करते हो, या फिर हो सकता है कि आपकी लाइफ में ऑलरेडी कोई हो, आप किसी और को चाहते हो, लेकिन ये आपको चाहते हैं और ये आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो आप इनसे अपनी बातें शेयर करते हैं तो इन्हें बहुत जेलसी होती है, इन्हें बहुत तकलीफ होती है। अब ये आपसे बोल भी नहीं सकते कि प्लीज़ मुझसे मत बताया करो ये सारी चीज़ें, ये बोल भी नहीं सकते। बस अंदर ही अंदर घुट जाते हैं, अंदर ही अंदर जैसे कि अपने गुस्से को पी लेते हैं, लेकिन आपसे कुछ कहते नहीं हैं। हम्म, इन्हें लगता है कि आप जिसमें खुश हैं उसी में ये भी खुश हैं। आप जैसे भी खुश रहेंगे वैसे ये भी खुश रहेंगे। पर सच तो ये है कि इन्हें लगता है कि अगर आप इनके लाइफ पार्टनर होते ना तो ये अपनी लाइफ में आज कुछ और होते। इन्हें पता है, हमेशा ये लगता है कि अगर आप जैसा लाइफ पार्टनर किसी को मिल जाए तो वो हर तरह से सुखी रहेगा, सुकून में रहेगा, क्योंकि आप जैसा इंसान नसीब वालों को मिलता है। ये सच सोचते हैं क्योंकि आप वाकई काफ़ी समझदार हैं, मैच्योर हैं, आपके अंदर काफ़ी अंडरस्टैंडिंग है चीज़ों को समझने की, ऐसे इमेच्योरिटी नहीं आपके अंदर, बहुत मैच्योर हैं आप। इस वजह से ये आपको पाने का ख्वाब रखते हैं, आपके साथ जीने का ख्वाब देखते हैं। इन्हें हमेशा आपकी कमी महसूस होती है कि काश आप होते, काश आप होते। कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है कि शायद आपके ये वो दोस्त हैं जिन्होंने शायद बचपन में या फिर कुछ समय पहले कोई ऐसी गलती की है, आ, कोई झूठ बोला था आपसे, कोई बात छुपाई थी आपसे, किसी बात को लेकर आप दोनों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई थी और इस वजह से आप दोनों ने एक दूसरे से बातचीत करना बंद कर दिया था। तो ये आपसे बता भी नहीं पाए कि आपसे कितना प्यार करते हैं और इसी वजह से उस गलती को लेकर ये काफ़ी शर्मिंदा है, काफ़ी गिल्ट करते हैं, काफ़ी स्ट्रेस में भी रहते हैं, लेकिन आपसे बता नहीं पाते कि आपसे प्यार करते हैं। समझ रहे हैं? कुछ ऐसी वाइब भी आ रही है कुछ लोगों के लिए। पता है, ये ना आपके साथ कहीं जाना चाहते हैं, कहीं बाहर घूमने जाना चाहते हैं। हो सकता है कि आपका कोई ऐसा दोस्त हो जिसके साथ आपने कहीं आ, जैसे कि वर्ल्ड टूर करने का प्लान किया हो, कहीं जाने का प्लान किया हो कि आप कहीं घूमने जाएंगे साथ में, कुछ ऐसा। तो ये सोचते हैं कि काश आप इनके साथ वहाँ घूमने चलते, काश ये कुछ वक्त आपके साथ अकेले में बिताते। और देखिए, ये आपको प्यार करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, लेकिन ये ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि ज़बरदस्ती अपना प्यार आप पर थोपे। नहीं, बेशक आप इनकी मोहब्बत हो, बेशक आप इनकी मोहब्बत हो, लेकिन ये अपनी मोहब्बत ज़बरदस्ती आप पर थोपना नहीं चाहते। इन्हें कभी-कभी ये भी लगता है कि आपकी लाइफ में ऑलरेडी कोई और है और अगर आप उसके साथ खुश हैं तो फिर ये भी खुश हैं, ये भी खुश हैं। इन्हें तकलीफ होती है, लेकिन ये अपनी तकलीफों को छुपा लेते हैं। ये कभी भी आपके आंखों में आंसू नहीं देखना चाहते। ये जो पर्सन है ना, कभी भी आंखों में आंसू नहीं देखना चाहते। इन्हें लगता है कि कोई बात नहीं, वो खुश है ना, बस यही काफ़ी है मेरे लिए। ये आपके साथ ना सोलमेट कनेक्शन फील करते हैं। हो सकता है कि इन्होंने शायद आपसे कभी कहा हो कि पता है, ज़रूर हम लोगों का कोई बहुत स्ट्रांग कनेक्शन है, लाइक सोलमेट का, पास्ट लाइफ का। और पता है, ये आपको इस हद तक प्यार करते हैं कि अगर इनकी लाइफ में कोई और आने की कोशिश भी करता है ना, तो ये उसे रिजेक्ट कर देते हैं, ये बोलकर कि ये आपसे प्यार करते हैं। हो सकता है कि आपको इस बात का एहसास हो, आपको इस बात का पता हो, लेकिन फिर भी ये ज़बरदस्ती कभी भी नहीं करेंगे आपके साथ, कभी भी नहीं करेंगे। इनकी जो फीलिंग्स है ना आपके लिए, बहुत प्योर है, बहुत मेच्योर हैं, बहुत सोल लेवल की हैं, लेकिन हाँ, ये अपने फीलिंग्स, अपने एहसास छुपाने में कोई कमी नहीं छोड़ते। कि बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आपको पता चले कि आपसे कितना प्यार करते हैं। अगर आपको कभी अपने आप पता चल गया तो ठीक है, वरना ये आपसे कभी बताएंगे भी नहीं कि आपसे कितना प्यार करते हैं, आपको कितना चाहते हैं। पता है, इन्हें लगता है कि आप कितना प्यार डिजर्व करते हैं। जब भी कोई आपका दिल दुखाता है ना, तो इन्हें बहुत तकलीफ होती है। इन्हें लगता है कि बताओ, आज के टाइम में इतने अच्छे इंसान की लोगों को कद्र ही नहीं है। हाँ, हमारे पास है नहीं तो हम तरसते हैं, और जिनके पास हैं वो लोग कद्र नहीं करते हैं। पता है, ये आपकी बहुत रेस्पेक्ट करते हैं कि आपका और इनका थोड़ा सा एज डिफरेंस हो। हाँ, एज डिफरेंस भी है, और कुछ लोगों का तो हमें religion issue, inter caste issue भी लग रहा है, और फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग है। लेकिन बस कंपैरिजन बहुत ज़्यादा करते हैं ये, एक तो आर्थिक स्थिति को लेकर, दूसरा थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड को लेकर, समझ रहे हैं, और तीसरा समाज के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, इस वजह से अपनी फीलिंग्स छुपाते हैं। इनकी जो एनर्जी है ना आपको लेकर, मतलब जैसा फील करते हैं उसके हिसाब से आपको एक सॉन्ग सुनाते हैं, ठीक है।
बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो, हाय बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो। दिल है दीवाना तुमको ही चाहे, तुम मेरी चाहत हो। बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो, हाय बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो। दिल पे किसी का इख्तियार होता कहाँ है, करने से दुनिया से प्यार होता कहाँ है। एक पल ना देखूं तो चैन आए नहीं, अब ये दूरी सनम सही जाए नहीं। सचमुच तुम मेरी ज़रूरत हो, बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो। दिल है दीवाना तुमको ही चाहे, तुम मेरी चाहत हो। बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो।
हम्म? तो इनकी जो फीलिंग्स है ना वो यही है कि बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो। दिल है दीवाना तुमको ही चाहे, तुम मेरी चाहत हो, बेशक तुम मेरी मोहब्बत हो। हमें आप में से बहुत सारे लोगों के लिए लगता है कि शायद आप मैरिड हैं। हाँ, शायद आप मैरिड हैं, आपका इनके साथ एज डिफरेंस है, ठीक है। तो ये आपकी बहुत रेस्पेक्ट तो करते हैं, बहुत रेस्पेक्ट करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी फीलिंग्स, अपने एहसास, अपने जज्बात छुपाने की कोशिश भी करते हैं।
लगता है कि पता नहीं आप क्या सोचेंगे, पता नहीं आप क्या सोचेंगे। तो इस वजह से ये आपसे शादी भी करना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा सोचते हैं फैमिली के बारे में, थोड़ा सा सोचते हैं समाज के बारे में, थोड़ा सा सोचते हैं कि आप क्या सोचेंगे इनके बारे में। लेकिन ये आपको बहुत प्यार करते हैं, इन्हें लगता है कि अगर आप इन्हें मिल जाओ ना तो इनकी ज़िंदगी बदल जाएगी, क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि आप जैसा समझदार इंसान, आप जैसा मेच्योर इंसान किस्मत वालों को मिलता है, और अगर आप इन्हें मिल जाओ तो इनकी किस्मत खुल जाएगी। लेकिन आपका इनके साथ एज डिफरेंस है, थोड़ा सा कुछ लोगों के लिए लॉन्ग डिस्टेंस भी लग रहा है, और कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है कि इंटरकास्ट इशू भी है, रिलीजन इशू है, तो कुछ लोगों के लिए लगता है कि फिनेंशियल इशू थोड़ा ज़्यादा है, आप स्टेबल है इनको देखते हुए, और इसी वजह से ये अपनी फीलिंग्स हाइड करते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे, आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है। ठीक है, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, बहुत मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। तो वो कौन है जो आपसे सीक्रेटली लव करता है? हम्म, वो कौन है जो आपसे बताना नहीं चाहता लेकिन आपको छुप छुप कर प्यार करता है? कौन है ये? कौन है? सबसे पहले इनके साइन और एलिमेंट्स की बात करें। हम्म, इधर जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। उसके बाद है यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस। उसके बाद है यहाँ पर एरीज, लियो, सजिटेरियस। लेकिन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन बहुत कम है। हम्म, बहुत कम है। हम्म, इनकी जो एनर्जी है ना बड़ी इंटरेस्टिंग है। मतलब पाइल नंबर वन को देखते हुए पाइल नंबर जो वन की एनर्जी थी ना, काफ़ी कंफ्यूजन वाली एनर्जी थी। जैसे कंफ्यूज होता है ना इंसान, क्या करूँ क्या ना करूँ। आज जैसे कि आज उसका मन हो गया कि आज अपने दिल की बात कह देंगे, आज दिल की बात कह देनी है, और कल नहीं हटाओ छोड़ो नहीं कहना, कुछ ऐसी एनर्जी थी। लेकिन इधर जो एनर्जी है ना, हम आपको क्या बताएं, आपको हंसी आएगी, हमें खुद बहुत हंसी आ रही है। और एक सडनली सॉन्ग याद आ गया। मतलब हम जितने भी आपको नेगेटिव सॉन्ग सुना दें ना, वो उतने कम हैं। प्यार बहुत है लेकिन सोचना उल्टा सीधा है, क्योंकि जो पर्सन है ना, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन इन्हें ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा है। जी हाँ, इनके अंदर एटीट्यूड बहुत ज़्यादा है, समझ रहे हैं? ईगोइस्टिक है बहुत ज़्यादा, ईगो बहुत ज़्यादा है। अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये।
और जान चली जाए, जान चली जाए ठीक है, लेकिन झुकना ना पड़े, ये एनर्जी है। और अभी हमें ऐसा लगता है कि ये जो पर्सन आपसे इतना प्यार करते हैं ना, ये शायद आपसे बोल देते होंगे कि हाँ हाँ आपसे कोई प्यार नहीं है मुझे। मतलब कि बातें बड़ी बड़ी करनी आती हैं इन्हें कि हाँ मुझे कोई प्यार नहीं है और ऐसा कुछ नहीं कि मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकती, तुम्हारे बिना रह नहीं सकता। लेकिन सच तो ये है कि ये छुप छुप कर आपके बारे में पता करते हैं कि आप क्या कर रहे हो, कहाँ हो, क्या हो, ठीक है। ये आपसे प्यार करते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि आपको ना पता चले कि आपसे प्यार करते हैं। ये आपके बारे में बहुत सारी जासूसी रखना पसंद करते हैं, लेकिन ये नहीं चाहते कि आपको पता चले। इन्हें ऐसा लगता है कि आपको बस ये लगे कि अरे वो मुझसे प्यार नहीं करता। ये आपसे सीक्रेटली लव करते हैं, समझ रहे हैं। हो सकता है कि इनकी कभी आपके पास्ट में लड़ाई भी हुई हो, हाँ हाँ कभी आपकी इनसे लड़ाई हुई हो और इन्होंने आपसे कह दिया होगा कि आ, आपके जैसे बहुत हैं, इन्होंने कह दिया होगा गुस्से में, क्योंकि क्या है ना, इनका जो नेचर है ना बड़बोला टाइप का है कि गुस्से में कुछ भी बोल देना, क्या बोल रहे हैं कुछ पता नहीं है। ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा है, जिनके अंदर ओवर थिंकिंग होती है उन्हीं को ट्रस्ट इशू होता है, क्योंकि वो ज़रूरत से ज़्यादा सोचते हैं और ये भी ज़रूरत से ज़्यादा सोचते हैं। इनकी एनर्जी पता है कैसी है? हमें आता नहीं है सॉन्ग, लेकिन हमें सडनली याद आ गया, चलिए सुनाते हैं आपको। एक बात बताओ तो यादों में मरते हो, क्या तुम अब भी हमसे मोहब्बत करते हो? एक बात बताओ तो यादों में मरते हो, क्या तुम अब भी हमसे मोहब्बत करते हो? जानी ने रो रो कर समंदर भर दिए, क्या तुम भी रो रो कर नदियां भरते हो? आप कहोगे ना कि हम बीच वाली लाइन खा गए, <laughs> हमें आती नहीं है ना, इस वजह से हमने इस सॉन्ग को कभी गाया ही नहीं है, सच बता रहे हैं, हमने कभी इसे गुनगुनाया ही नहीं है। वो तो ये जो आपको ब्लेम कर रहे हैं ना, एनर्जी इधर ब्लेम करने वाली है कि ये तो आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन लगता है कि आपके अंदर एटीट्यूड ज़्यादा है, आपके अंदर घमंड बहुत ज़्यादा है। बस वही हाल है कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, समझ रहे हैं, ऐसी एनर्जी है। तो थोड़ी इमेच्योर एनर्जी है और इस एनर्जी को देखकर पता है हमें किसकी याद आती है हमेशा, बता दें पक्का, मस्कुलाइन की।
हाँ, क्योंकि जब मस्कुलाइन इमेच्योर एनर्जी में होता है ना, तो वो ऐसी ही बातें करता है। एक पल को तो वो बहुत अच्छा और एक पल को वो बहुत बुरा, समझ रहे हैं? और ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए, अपने अभिमान को ऊपर रखने के लिए वो रो लेगा, तड़प लेगा, नाक बहा लेगा, <laughs> लेकिन आपको फ़ोन नहीं करेगा। ऐसी एनर्जी होती है। अच्छा, कितने लोगों को लगता है ऐसा, जितने लोग ट्विन सोल जर्नी वाले हैं इधर, और उन्हें क्या लगता है कि उनका मस्कुलाइन उनके साथ ऐसा करता है? मस्कुलाइन फीमेल बॉडी में भी हो सकता है, मेल बॉडी में भी हो सकता है, है ना? हम यहाँ पर मेल फीमेल की बात नहीं कर रहे हैं। तो ये बंदा आपसे बहुत प्यार करता है, लेकिन उसे छुपाता है, उसे छुपाता है कि थोड़ा तो इसे बताना नहीं आता। क्या है ना, इसका जो थ्रोट चक्रा है ना वो एक्टिवेट नहीं है, और जब किसी का थ्रोट चक्रा एक्टिवेट नहीं होता ना, तो वो मीठी मीठी बातें कर ही नहीं पाता है। प्यार कैसे जताते हैं, अपनी फीलिंग्स को कैसे एक्सप्रेस करते हैं और बिल्कुल फिल्मी स्टाइल में कैसे बोलते हैं, वो सब इसे आता नहीं है। ये तो बस I love you ही बोलते, वही बड़ी बात है। और जैसे कि हो सकता है कि आप, आपके बड़े बड़े ख्वाब हों कि काश वो मुझे इस तरह से प्रपोज करता, तो वो सारी चीज़ें नहीं है इधर। ये कह नहीं पाते हैं, बात ये है, कहना चाहते हैं पर कह नहीं पाते हैं। थोड़ा सा इनोसेंट भी समझ लीजिए, क्या कहें, थोड़ा सा इनोसेंट भी समझ लीजिए। और इनके साथ अगर आपके मस्कुलाइन नहीं है, ठीक है, तो हम बताते हैं, इनके साथ आपका लॉन्ग डिस्टेंस है बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से, ठीक है, और इन्होंने पास्ट में आपको चीट किया है बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से। पास्ट में ये वो पर्सन है जो अब आपसे प्यार करने लगे हैं, ठीक है, लेकिन पास्ट में इन्होंने आपका दिल तोड़ा है, पास्ट में इन्होंने आपके साथ विश्वासघात किया है। जो पर्सन आपसे सीक्रेटली लव करता है उनके बारे में बता रहे हैं। हाँ, इन्होंने पास्ट में आपसे कोई झूठ बोला है, कोई बहुत बड़ा झूठ बोला है, आपका विश्वास तोड़ा है, और इस वजह से अब आप इन पर ट्रस्ट करते नहीं हैं। ये शादी करना चाहते हैं, ये प्यार करते हैं आपसे, समझ रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन वही हाल है कि बता नहीं पाते हैं है कि क्योंकि आप तो बातचीत कर नहीं रहे हैं। हम्म, आप बातचीत नहीं कर रहे हैं, आपने डिवाइन को पूरी तरह से सरेंडर कर दिया है, ठीक है, और आप अपने करियर के बारे में सोचने लगे हैं। तो इन्हें यही लगता है कि क्या आप इन्हें अब याद करते हैं कि नहीं, क्या आप इन्हें अब प्यार करते हैं या नहीं, कहीं आपकी लाइफ में कोई और तो नहीं आ गया है, बताने की हिम्मत नहीं हो रही है। देखिए, बताने के लिए तो थोड़ा झुकना पड़ेगा ना, और सॉरी बोलना इन्होंने सीखा नहीं है। अपनी गलती का एहसास होता है लेकिन झुकना इन्होंने सीखा नहीं है। और अगर प्रेम में समर्पण ना हो झुकना तो पड़ता है ना, जहाँ पर प्रेम होता है, जहाँ पर ट्रू लव होता है, वहाँ पर झुकने में कोई बुराई नहीं होती है। हुँ? झुकने में कोई बुराई नहीं होती है, लेकिन इनका ईगो इन्हें झुकने नहीं देता है। अभी पता है आपके बारे में क्या सोच रहे हैं कि काश वो एक बार अपने आप बात कर लेती या फिर बात कर लेता और काश सब कुछ ठीक हो जाता, सब कुछ बदल जाता। इन्होंने भी इस टाइम पर डिवाइन को सरेंडर कर रखा है। थोड़ा सा एहसास हो रहा है कि हाँ मैंने गलती की है, लेकिन अब मैं कैसे बात करूँ, स्टार्ट कैसे करूँ, शुरुआत कहाँ से करूँ, अगर मैंने सॉरी बोल दिया तो मुझे बहुत ज़्यादा टॉन्ट सुनने के लिए मिलेंगे, ये सारी चीज़ें। इन्हें ये भी पता है कि आपके अलावा इन्हें कोई झेलने वाला नहीं है, आपके अलावा इन्हें कोई समझने वाला नहीं है और इनकी इतनी बदतमीजियाँ कोई और बर्दाश्त करने वाला भी नहीं है। इन्हें आपसे बहुत प्यार है, बहुत ज़्यादा प्यार है और सच ये है कि आप दोनों हो ही एक दूसरे के लिए, ठीक है, और आप दोनों एक भी होंगे। इधर पता है, इधर कोई अननोन पर्सन की वाइब नहीं आ रही हमें कि हम आपको बोल देते। बहुत सारे लोग यहाँ पर ऐसे होते हैं, कहते हैं कि अरे मैं तो सिंगल था और फिर मुझे चाहने वाला कहाँ से आ गया। जब आप सिंगल हैं तो फिर आप ये रीडिंग देख ही क्यों रहे हैं? आपको तो पता है कि कोई ना कोई तो होगा चाहने वाला, है ना। और फिर आपकी पर्सनल रीडिंग तो है नहीं। थोड़ा सा सेंस वाली बातें नहीं करते बहुत सारे लोग। कभी-कभी कमेंट में कुछ लोग बोल देते ऐसा तो हमें अजीब सा लगा करता है कि बिल्कुल नॉनसेंस बातें होती हैं। अरे जब आपकी लाइफ में कोई और है ही नहीं तो आप फिर करंट फीलिंग्स देख ही क्यों रहे हैं? किसकी करंट फीलिंग्स आप देख रहे हैं? फिर कहेंगे लो मैं तो सिंगल था, मैं तो सिंगल हूँ। हम्म? तो थोड़ा सा लोगों को ये सोचना चाहिए। इधर हम बता रहे हैं, इन्हें भी पता है कि आपके अलावा इन्हें सच्चा प्यार देने वाला, आपके अलावा इन्हें समझने वाला कोई भी नहीं है और इन्हें एक दिन घुटने टेकने ही पड़ेंगे। लेकिन हम आपसे ये कहेंगे कि आप अपनी तरफ से शुरुआत मत करना। देखते हैं कि कितने दिनों तक ये इस तरह चुप्पी साध कर रहेंगे। हाँ, कितने दिनों तक। इन्हें प्यार है आपसे, बहुत प्यार है, लेकिन वो छोटी-छोटी बात में चिड़चिड़ापन आ जाना, मतलब छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ जाना, फिर ये अपने दिल की बात आपसे बोल नहीं पाते और फैमिली की तरफ से ज़्यादातर करके इन्हें टेंशन मिलती रहती है, किसी न किसी बात को लेकर फैमिली में क्लेश होता रहता है। तो इन सब चीज़ों को लेकर थोड़ा टेंशन में भी रहते हैं, लेकिन ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ही प्यार करते हैं। बस अपने ईगो की वजह से, अपने एटीट्यूड की वजह से छुपाना चाहते हैं। और अभी आप दोनों के दरमियान जो भी झगड़े वगड़े चल रहे हैं ना, जो भी क्रिएट हुआ है ना, उसे सॉर्ट आउट करना चाहते हैं। हम्म, लेकिन बस सोच रहे हैं कि स्टार्टिंग आपकी तरफ से हो जाए, स्टार्टिंग आपकी तरफ से हो जाए।
एक बात तो पक्की है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो और अनंत जन्मों तक एक दूसरे के लिए ही रहने वाले हो, ठीक है। लड़ाई झगड़े कितने भी हो, हो सकता है कि बार बार आपको झुकना पड़े, लेकिन हम आपसे ये कहेंगे कि इस बार आप मत झुकना, ठीक है। ये ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हैं, बदलाव चाहते हैं ये, और आपको हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ट्रिपल सिक्स नज़र आ रहा हो, ट्रिपल फाइव नज़र आ रहा हो, ठीक है, क्योंकि ये इनकी फीलिंग्स हैं कि काश सब कुछ ठीक हो जाता, काश सब कुछ ठीक हो जाता। इस टाइम पर इन्होंने भी डिवाइन को सरेंडर कर रखा है कि प्लीज़ गॉड सब कुछ सही कर दीजिए, अब मैं आपके भरोसे हूँ। ये आपसे कहने की हिम्मत नहीं पड़ रही है, आपसे नहीं कहेंगे, लेकिन ईश्वर से बहुत ज़्यादा प्रे कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए, सब कुछ ठीक हो जाए। तो हम आपसे ये कहेंगे कि ठीक तो होगा, बिल्कुल ठीक होगा, लेकिन प्लीज़ इस बार आप मत झुकना, ठीक है। इस बार इन्हें झुकने दीजिए, और ये झुके बिना रहेंगे नहीं, क्योंकि कब तक कब तक अकड़ कर रहेंगे ये, कब तक अपने ईगो को आगे रखेंगे, कब तक इस तरह करेंगे, एक ना एक दिन तो इन्हें झुकना ही पड़ेगा। तो अगर ये झुकते हैं तो अच्छी बात है। आपको पता है स्पिरिचुअल जर्नी में अगर किसी के अंदर एटीट्यूड होता है, अहंकार होता है, तो उसकी कभी भी स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं हो पाती। और हमारा अहंकार, हमारा ईगो, हमारा एटीट्यूड, समझ रहे हैं, हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ में रुकावट बनता है। तो ये चाहे कुछ भी कर लें, हो सकता है किसी न किसी के थ्रू आपको मैसेज भेजें, ठीक है, लेकिन आपको बिल्कुल फुल्ली इग्नोर करना है अभी इन्हें। और ये अभी बहुत तड़प रहे हैं आपके लिए, सच में बहुत ज़्यादा तड़प रहे हैं। थोड़ा थोड़ा सा डर भी लग रहा है कि कहीं खो तो नहीं दिया मैंने हमेशा के लिए, कहीं खो तो नहीं दिया मैंने हमेशा के लिए। लेकिन कुछ गलतियां हमने बताई ना, इन्होंने कुछ झूठ बोला है आपसे, कोई किसी भी तरीके की चीटिंग करी है इन्होंने आपके साथ, तो थोड़ा सा इस वजह से भी फेस नहीं कर पा रहे हैं आपको। एटीट्यूड तो है ही, लेकिन इस वजह से भी फेस नहीं कर पा रहे हैं। सोच रहे हैं कि मुझे झुकना भी ना पड़े और स्टार्टिंग आपकी तरफ से हो जाए, तो आपको हम मना कर रहे हैं कि आप बिल्कुल भी अपनी तरफ से स्टार्टिंग नहीं करेंगे, ठीक है। तो डियर देखिए पाइल नंबर टू, इधर कोई अननोन पर्सन नहीं था, इधर आपके पार्टनर हैं, ये आपके करंट पार्टनर हो, आपके एक्स हो। हो सकता है कि कुछ लोगों की बातचीत हो रही हो, कुछ लोगों की ना हो रही हो, लेकिन यही है वो जो आपसे बहुत प्यार करते हैं और अभी फ़िलहाल ये बताना नहीं चाह रहे हैं कि आपको कितना मिस करते हैं, आपके लिए तड़पते हैं, या अपनी फीलिंग्स हाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है? जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।